मित्रों जय माता दी आप देखने धर्म सिक्षा धर्म सिक्षा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं आजीरूं आज का संपून रासी फल लेकर ये संपून रासी फल सोंगवार यानि की 18 जुलाई 2022 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संबत 2089 सराव मेर तक रहेगा तो दुपांत उत्तर भातर पतर नसे तर आरंब हो जाएगा वत्तिहार में आज है सावन सोम्रार का पहला वरत मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है एक-एक महुरतों गएम जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंच में दिसासूल., सुभखादे, पूरा का पूरा रासी फल निर्भाड़ करता है कुमरासिम चंदरमा आद दिन के 12 बच का 8 मिनट तक रहेंगे ता दुप्राण चंदरमा का मिन रासी में प्रवयफ हो जाएगा तो इनमी सभी ग्रहों का मिलाद लहाल आज के रासी फल में हम आए जानते हैं बात करेंगे पली रासी मेश रासी की मेश रासी मचंद्रमा तीसरे अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपके आत्मिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है ओफिस के कुछ महत्पून कारी आज आपको करने पड़ सकते हैं आज अगर आप अच्छी योजना बना कर करी मेहनद करेंगे तो आपको उसमें सफलता की प्राप्ती होगी धैरे रखें दिन भर आपका मन खुश रहेगा संतान के तरब से कुछ अच्छी खबर भी मिलेगी आज अगर घर में कोई धार्मी कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी व्यापार उधन की बात के आई के सोरोतों में बढ़ोत्री होगी नोकरी में भी तरक्की हो सकती है लेकिन साथ ही ओफिस में वाद व्याद की स्थिति उत्पन हो सकती है वस्तों के खारीद में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं कुल मिलाक अगर देखा जाए तो परिवार में खुसहाली का वातावरन भी बना रहेगा विद्यार्थी की बात करें जो तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाले सफलता उनको मिलेगी स्वास्ते की बात करें स्वास्ते के देश्टी से आज के अपके लिए बढ़िया रहने वाले अपने स्वास्ते का फिर भी ध्यान रखें प्रेम समन की बातकेत अपने जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखें आज आपके जीवन साथी ज़्यादा भावुक हो सकते हैं आज किन लोहे के बतन में खाना पकाते हैं खाना खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाइट पिंग क तो अपनी भावनाओं पर नियंतन रखें, नए वाहन खैदने का मन आपका बन सकता है, मकान भूमी का सुख भी मिल सकता है, जो आतक खेल कूच से समन्द रखते हैं, उन्हें सफलता मिल सकती है, महला जातकों के लिए आज उनती का अच्छा अवसर भी बनेगा, व्यापार सफलता मिलने की संभावना बन रही है, पिर भी महनत में किसी परकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें, स्वास्त की बात के आज आपके सिर्मे दादर रह सकता है, लेकिन कुल मिलाकर आपका स्वास्ति बढ़िया रहेगा, तो अपने स्वास्ति का ध्यान रखें, प्रेम समन के लिए अच्छा भी रहेगा, आज कि मतला हो भोजन करेंगे, तो आपके लिए सुप रहेगा, आपके लिए आज का सुप रंग लाल लंग लकी नम्मर चार रहने वाल है, बात करेंगे मिध्षुन रासी की, मिध्षुन रासीम चंत्रभा पांचमे इस्थान में बिराज कहीं यात्रा पर जाने की योग भी बन सकते हैं कहीं पर भी आप अपने मन की बात किसी पर थोपने की कोशिस ना करें यहां से नुकसान हो सकता है व्यापार उधन की बात के आज आज आपको व्यापार में करी प्रद्योगता का सामना करना पर सकता है बड़े निवेश करने स बचें, जुरा तक नोक्री करते हैं, उनके लिए आज का समय अच्छा रहने वाला है, नोक्री में परिवर्तन की सम्हाँना बन सकती है। उन्चपध की प्राप्ती हो सकती है, आपके आय में व्र्धी भी होगी। विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामान्य रहने वाले हैं, मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी, स्वास्त की बात करें पेट से समंधी दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है, आज मसाईदार खाने और बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्त ठीक रहेगा. प्रेम समंध की बात करें, प्रेम समंधों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है, जीवन साथिय का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा. जीवन साथिय के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे. आज की अगर अरहर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा. आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग लखी नम्मर साथ रहने वाला है. बात केंगे करकरासिकी. करकरासिम चंदरमा छटे अस्थान में विराजित है. जिसके फ्रसुब आज आपके कोई राज साबजनिक हो सकते हैं तो सचेत रहें. आज किसी पर अकरामा खोने के बजाए सांती से काम लें. आपके दोस्तों का सहयोग आज आपको प्राप्त होगा. परिस्व ज़्यादा करना पर सकता है. वाहन चाहते समय भी साधानी बढ़ते हैं. वियापार उधन की बातके आपकी आर्थिक इस्तिती सुद्रीड होगी. बच्चों से जोरे मामले में पोजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा. वियापार में आपकी इस्तिती अच्छी बनी रहेगी. विद्यार्थी की बातके विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा. जो विद्यार्थी कॉमर्स के फेल्ड के हैं, उन्हें मेहनत से ज़्यादा फल की प्राप्ती भी हो सकती है. स्वास्ति की बात के तो महिला जातकों को अपने स्वास्ति के परती सचेद रहना होगा अपने जीवन साथी के स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समंद की बात के तो आज अपने जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीबन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा भी रहेगा आज किन मसूर की दाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सफेदरंग लकी नम्मर नौ रहने वाला है बात करेंगे सिंग रासी की सिंग रासी मचंदरमात साथमें स्थान में विराजी थे जिसके फसुब आज आप अपने कमों में वैस्ते रहेंगे आज आप पर काम का लोड ज्यादा रह सकता है आज अपने कुरोध पर भी नियंतर रखें या कुरोध आपको हानी करा सकता है बेरुजगार जातकों को किसी मित्र के सहियोग से नोकरी लग सकती है परिवार के किसी विशेश चिंता का समधान हो सकता है सरकारी कारियों सबको सफलता मिलेगी व्यापार और धन की बातकेत व्यापार में कोई नई यूजना बन सकती है जिससे आपको फायदा होगा आज आप लेन देन में साब्धानी बढ़ते हैं निवे सगर करना भी हो तो अनभवी लोगों की सलाह विचार से ही करें विद्यार्थी की बातकेत विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में कम लगेगा कुछ विद्यार्थी आज अपने परिक्षा पाईना हमसे और सहमत भी रह सकते हैं स्वास्ति की बात के सांच से समंदित कुछ परेशानी रह सकती है अपने स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समंद की बात के आज जीवन साथी से अनबन की संभाम ना बन रही है तो अपने आप पर नियंतन रखें संभन रचे बना के रखें आज कि इन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग फाल सही रंग लगी नमबर रहने वाला 9, बात करें के कन्यारासी की, कन्यारासीम चंदरमा आठवे स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसों बात करने की आपकी कला से, आपके रुके हुए और बिगरे हुए काम, आज बन सकते हैं, सीधी बात कहेंगे तो आपको फायदा होगा, नई कामकाज की प्लैनिंग हो सकती है, आज के दिन अगर किसी द आचरहाओ आ सकता है, खर्च में आपके बरहतरी हो सकती है, पैसे की दिक्कत भी बनी रह सकती है, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज कुछ सीखने का अच्छा आउसर बनेगा, वानी जी के विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग भी बनेंगे, स्वास्ति की बात के त्मानसिक और सांती बनी रह सकती है किसी परकार की चिंता रह सकती है ठकान और आला से भी बना रहेगा प्रीम समन्त की बात के जीवन साथी के साथ आपका दिन अच्छा भी देगा जीवन साथी से समान और प्यार की प्राप्ति भी होगी आज किन मुंग की दाल अपने खादे बदात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा सुनारा रहेगा लखी नमबर रहने वाला साथ बात करेंगे तूलारा काम करने के जगह के विशे में बदलाओ का मन आपका हो सकता है, आपका आज पूजा पाठ में मन भी लगेगा, वाहन या जमीन खहिदने की योग भी बन सकते हैं, आज आप मानसिक सांति का अनभव करेंगे, जुरातक कला के छेतरे से जुरे हुए हैं, उनके लिए विदेश स्वास्त की बात के सांस से समधित कोई बीमारी या मुसमी रोग होने की संभाव ना बन रही है, आज आपकी मानसिक सांति ओएस्थिर रहेगी, प्रेम समंध की बात के लिए आज की न अच्छा रहने वाला है, जो या तक और विवाहित हैं, उनके लिए विवाह के पस्ता झीकरमां 10 भी ऐस्थान में विर्यजित है जिसके फ्रसुब आपकी रहन सेंट कि श्षर्थी में सुधार आ सकता है पुछ समाजी कारी करने का अवसर भी आपको प्राप्त हो सकता है आज अपना काम आप जितनी भी विनम्रता से करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा वानिप अपने नियंतन रखें, किसी से वादव्याद भी हो सकते हैं आपके हां किसी महमान का आगमन भी हो सकता है, आपके बच्चों का सहयोग आपको भरपूर मिलेगा किसी महतपूर्ण व्यक्ति साब के आज मुलाकात संभ हो है, लंबी यात्रा करने से बिल्कुल बचें व्यापार औधन की बातकेत आपकी आय में बढ़ोतरी होगी, साथी खर्च भी आपके बढ़ेंगे आपके बचाए हुए पैसों में कमी आ सकती है विद्यार्थी की बातकेत विद्यार्थियों का ठकान और अलसी महसूस हो सकता है, इन दोनों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें, सफलता तभी मिलेगी स्वास्त की बात करें अपने स्वास्त का ध्यान रखें पेट से समन्दी छोटी मोटी बिमाडियों से पिरित रह सकता है गैस हो सकता है तो बाहर के खाने से बचें इससे आपका स्वास्त कराब हो सकता है प्रेम समन्द की बात करें आज अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा समय बिताएं कहीं घूमने जाएं इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज किन गेहूं से बनीवी चीने खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग के लिए लगी नमर तीन रहने वाला है बात कहेंगे धनु रासी की धनु असीम चंद्रमा 11 हुएं इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप परिवार में लारी जहरी का महोल बन सकता है तो आपस में सामन ज़स से बना के रखें मित्रों का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा आपको आज अपने मन की बात के सी से सेर ना करें आज हो सकता है आपकी गत्विधियों पर कोई और भी निज़र रख रहा हो तो साब्धान रहें अपनी हर रोज की आदतों से बचें माता पिता का आज आपको भरपूर सहयोग भी प्राप्त होगा व्यापार उधन की बात के नोकरी करने वाई लोगों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है व्यापारियों को व्यापार में लाब मिलेगा आपका आर्थिक बजट आज थोड़ा डगमा आ सकता है तो अंकोरी तनाज खाएं यहां से आपका पेट साफ रहेगा और आप स्वस्त भी रहेंगे प्रेम समन्द की बात के प्रेम समन्दों के लिए आज के इन मिलाज़ता रहेगा जीवन साथी से कुछ वाधिवाद आपके हो सकते हैं तो आज के इन थोड़ा समल कर बोलें मधुर स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज करिन आप अपने केरियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं आज का बनाया हुआ योजना आपको आने बाई दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है जोड़ा तक मकान या भूमी खहिदने का प्रियास कर रहें उनकी और मित्रों का भरपूर से योग प्राप्त होगा व्यापारो धन की बातने कहीं पैसे निवेस करते समये आज किन थोड़ी साभ्धनी बरतने की आपको जोरु रहत है तो कहीं भी एकर निवेस करना हो तो नियोजी धन से करें बड़े बज़ुर्गों के सरह के बाद ही करे आज के इन खर्चों में आपके बढ़ोत्री हो सकती है जमा किये हुए पैसों में कमी आ सकती है लेकिन आए के सुरोतों में बढ़ोत्री संभव है विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाल है विद्यार्थी करन अपने बीते हुए समय में जितना भी मेहनत किये होंगे उसका फ़ल उनको मिल सकता है स्वास्ते की बातकर आज आपका स्वास्ते अच्छा रहेगा लेकिन आप अपने माता के स्वास्ते का ध्यान रखें क्योंकि जहां तक मैं देख पा रहा हूं उनका स्वास्ते अधर डगमगा सकता है तो उनका ध्यान रखने की आवश सकता है प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के इन मध्यम रहने वाला है जीवन साथी के साथ कुछ हलकी नोग जोग हो सकती है लेकिन बाद में सब कुछ सामाने भी हो जाएगा आज के इन चावल अपने खादे पताते में सामिल करेंगे तो आपके रहेगा आपके लिए आज का सुब्रन गुलावी रेंग लखी नम्मर साथ रहने वाला है बात करेंगे कुमरासिकी कुमरासिकी चंद्रमात पर्थामस्थान में विराजी थे जिसके फ्रसुब अगर आप नोकरी करते हैं तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का सहयोग मिलेगा आज आप मधुरुबानी बोलिए मीठा बोलिए आपके सारे काम बनते रहेंगे आज किन आपको अपने पिता का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा आपका मनोवल भी बना रहेगा आज आपको सलाह दी जाती है कि अपनी भाबनावस पर नियंतन रखें किसी से भी आज अपने दिल की बात सेर ना करें खास करके ऐसी कोई बात जो आपको हानी पहुचा सकता हो व्यापार उधन की बात कि आर्थी दिश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है आज नए व्यापार के लिए भी अच्छा दिन है आपको आलस से और निंद्रा आ सकती है तो आलस से और निंद्रा का त्याग करें इंदोनों पर विजय प्राप्त करें और अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें स्वास्ति की बात कि आज आपका स्वास्ति सामान ने रहेगा लेकिन अपने पिता के स्वाष्ट का धियान रखें क्योकि उनका स्वास्तिता डगमा आल सकता है तो उनका धियान रखने की आवज सकता है प्रेम समन्द की बात पति पत्नी के पीज किसी परकार के गिलेफ्हे में डूर हो सकती है दामपत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा आज के निमसुर की दाल खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सफेदन लगी नमर रहने वाला है दो बात केंगे मीन डासी की मीन डासीम चंद्रमा आज दूसरे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज किसी धार्मी के आतरा पर जाने के आपके योग बन सकते हैं आपके कोई महतोकांच्छा आज पूरी हो सकती है आज के दिन आप वैस्त रह सकते हैं किसी फालतो के काम के कारेन भी लेकिन आपका समय बरबाद हो सकता है तो इस बात का ध्यान जो रखें अपना समय अपने कारी छित में लगाएंगे तो ज़दा बहतर रहेगा आज आपके लिए अलुंकूल इस्तिती बनी रहेगी आज आपने मन की करने की कोशिश भी करेंगे बात केंगे व्यापार और धनकी तो व्यापार में जो खिम लेने से आपको आज बचना चाहिए किसी गवार आपने पैसे उधार दे रखें तो वहां से आपको पैसे मिल सकते हैं जो तक दलाली का काम करते हैं उन्हां नुकसान हो सकता है आज आपका खर्च आपके आएशधिक हो सकता है विद्यार्थि की बात केथ, विद्यार्थियों के लिए आज के मध्यम रहने वाला है महनत से कम आपको सफलता के प्राप्ती होगी फिर भी महनत में किसी प्रकार के कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात केद किसी पुराने रोग से चुटकारा मिल सकता है स्वास्त आपका अच्छा रहेगा प्रेम समन्द की बात केद आज अपने जीवन साथी के वेभार से साब्धान रहें अच्छानक से कोई प्रतिकरिया ना दे रिष्टों में से खटा सत्पन हो सकती है आज के निगा अरहर की डाल खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चमकी ले रंग लखी नम्मर रहेगा 9 तो में तो ये तो था आज के 12 रासी का रासी फल अब जान लेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुलिक काल रहने वाला है दिन के 2 बच कर 10 मिर्च लेकर 3 बच कर 53 मेर तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो इसमें आपको सफलता हाथ लगेगी आज का असुब समय यानि की राहू काल रहने वाला है सुबह के 7 बच कर 17 मिर्च लेकर सुबह के 9 बच तक इस समय में कोई भी नया कारी करने से बिल्कुल बचें दिसासूल आज पूरु दिसा में पूरु दिसा में किसी भी खास प्रियोजन से यातर ना करें आप आपको नुक्सान हो सकता है और सुबह खादे आज असा कुछ नहीं है क्योंकि आज सोमवार है लेकिन दर पर देखकर यातर नारम करेंगे तो के कारी आज बनेंगे तो मितुर ये तो था आज का संपून रासी फल कल के संपून रासी फल के लिए जुरे रहे हैं धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जै माता दी